नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में आपके साथ चर्चा करने वाला हूं seven benefits of accounting job. So एक ACCOUNTANT की जुबानी, मतलब मेरी जुबानी, अपने एक्सपीरियंस के बिहाफ पे मैं आपसे शेयर करने वाला हूं seven benefits of accounting job. So बिना किसी देरी के वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और ये रहा आपके सामने ACCOUNTING JOB का सबसे क्लासिक, सबसे बेहतरीन, सबसे प्राइमरी बेनिफिट, जो है कि भैया आप ट्वेल्थ के बाद without having any professional degree आप ACCOUNTING JOB को कर सकते हो। ACCOUNTING JOB करने के लिए चाहे आपने ट्वेल्थ कॉमर्स स्ट्रीम से पास की हो, चाहे आपने साइंस स्ट्रीम से पास की हो, चाहे आपने आर्ट साइड से पास की हो, आप ACCOUNTING JOB को कर सकते हो। कोई भी भारी भरकम डिग्री आपके पास नहीं है तो भी आप ACCOUNTING JOB को कर सकते हो। जनरली देखने में ये आया है कि वो ACCOUNTANT सक्सेस हुए हैं जो कि कॉमर्स स्ट्रीम से है ही नहीं, उन्होंने केवल ट्वेल्थ पास किया हुआ या बीए किया हुआ केवल, और फिर भी वो एक अच्छी खासी अर्निंग कर रहे हैं। So as per my opinion, आप इसके साथ सहमत हो या नहीं हो मुझे बताना जरूर। As per my opinion accounting job का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बेनिफिट है वो ये है कि ACCOUNTING JOB करने के लिए आपको किसी भी भारी भरकम डिग्री की ज़रूरत नहीं है। आप ट्वेल्थ पास करने के बाद कहीं से भी टैली या अगर आपके अकाउंटिंग कंसेप्ट क्लियर हैं तो आप इजीली ACCOUNTING JOB कर सकते हो और एक अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। So as per my opinion मुझे ACCOUNTING JOB का सबसे प्यारा ये बेनिफिट लगता है कि इसके लिए आपसे कोई डिग्री नहीं पूछता कि भाई साहब आपके पास कितनी भारी भरकम डिग्री है, ठीक है। सो मेरे हिसाब से पहला बेनिफिट है। दूसरे बेनिफिट की बात करूं तो ACCOUNTING JOB में अगर आपके अकाउंटिंग कंसेप्ट क्लियर है तो आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कमाई करने की। आप पार्ट टाइम की तरह कमाई कर सकते हो, part time accountant, full time accountant कर सकते हो, आप अपनी खुद की कंसल्टेंसी खोल सकते हो, आप अपनी जॉब के साथ साथ GST registration, income tax registration, MSME registration, food licence registration, तमाम तरीके के काम होते हैं, पैन कार्ड अप्लाई कर लो, सब बहुत से काम है। बिकॉज ACCOUNTANT जो है वो कंपनी की रीढ़ की हड्डी है, बिजनेस की रीढ़ की हड्डी है, बैकबोन ऑफ बिजनेस है। सो भैया अकाउंटिंग प्रोफेशन में मुझे, मुझे दूसरा बेनिफिट लगा है वो ये है कि यहाँ पे अर्निंग अपॉर्चुनिटी अच्छी है, बशर्ते आप काम करने के इच्छुक हो, प्लस आपके अकाउंटिंग कंसेप्ट हैं वो क्लियर होने चाहिए। अगर मैं तीसरे बेनिफिट की आपके साथ अगर बात करूं तो तीसरा बेनिफिट जो मेरे पास आता है वो आता है एक रेपुटेड जॉब। ACCOUNTING JOB एक ऐसी जॉब है बिकॉज ACCOUNTANT कंपनी का एक कॉन्फिडेंशियल बंदा होता है। सो ऑनर भाई साहब भी ACCOUNTANT के साथ अच्छे से पेश आते हैं, सीए के साथ भी मीटिंग होती है, बैंक के साथ भी आपकी मीटिंग होती है। सो ओवरऑल एक रेपुटेड जॉब है, आपको यहाँ पे एक अच्छा सम्मान मिलता है। So as per my opinion accounting job का जो मुझे तीसरा बेनिफिट लगता है वो ये है कि एक रेपुटेड जॉब है, बहुत ही प्यारी जॉब है जहाँ पे आपको एक अच्छी खासी इज्जत भी मिलती है।
अगर मैं ACCOUNTING JOB के चौथे बेनिफिट की बात करूं जो कि बहुत ही अच्छा बेनिफिट है, यहाँ पे कोई टारगेट नहीं होता है। सो ये कोई टारगेट बेस्ड जॉब नहीं है। विदाउट हैविंग एनी टारगेट आप अपने ACCOUNTING JOB को अच्छे से कर सकते हो। कोई टारगेट नहीं है, टारगेट नहीं है तो कोई स्ट्रेस भी नहीं है, स्ट्रेस भी नहीं है, कोई प्रेशर भी नहीं है कि आपके ऊपर कोई प्रेशराइज किया जा रहा है भाई साहब माल बेचो, है ना। अब आप कहोगे नहीं सर काम तो करना पड़ता है, भाई बिना काम के तो कोई पैसे देगा ही नहीं ना। बट अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है, आप टाइमली कंप्लायंसेस को पूरा कर रहे हो, तो एज पर माई ओपिनियन कोई यहाँ पे टारगेट बेस्ड जॉब नहीं है, कोई आपके ऊपर प्रेशर नहीं है। प्रेशर नहीं है तो आपका स्ट्रेस भी कम है, स्ट्रेस कम है तो भैया आप हेल्दी हो और खुश हो। सो मैंने दो बेनिफिट एक साथ ही इंक्लूड कर दिए हैं। अगर नेक्स्ट बेनिफिट की बात करूं तो भैया ये केवल जॉब नहीं है, ये जॉब कम बिजनेस है। बिकॉज अगर आपने 10 जगह पे अकाउंटिंग का काम किया तो आपको 10 बिजनेस की वहाँ पे नॉलेज हो गई, क्योंकि दाई से कभी पेट नहीं छुपाया, एक पुरानी कहावत होती है, मतलब ऐसे समझ लो कि डॉक्टर से पेशेंट क्या छुपाएगा। तो इसी तरीके से बिजनेस ACCOUNTANT से कुछ नहीं छुपा सकता। आपके पास परचेज के बिल है, आपके पास सेल के बिल है, आपको पता है कि किसमें क्या-क्या मार्जिन आ रहा है। सो आप कहीं जॉब नहीं कर रहे, आप एक तरीके से बिजनेस को हैंडल कर रहे हो, आपको बिजनेस के बारे में सब कुछ पता है। अगर आपने 8-10 जगह पे जॉब कर ली तो आपको 8-10 बिजनेस का एक्सपीरियंस हो गया। साथ के साथ अगर आप पार्ट टाइम अकाउंटेंसी करते हो तो आप 10-12 फर्म्स को हैंडल कर रहे हो, एक तरीके से आप अपना बिजनेस चला रहे हो। इसके साथ साथ आप अपनी कंसल्टेंसी, मतलब बहुत से काम है। जैसा कि मैंने बोला कि एक गुड बिजनेस अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे कोई आपके ऊपर बंधन नहीं है कि आपको भाई साहब यही काम करना है। आप अगर थोड़ा सा भी अगर अपने कंसेप्ट क्लियर करते हो और थोड़ा सा भी अगर आउट ऑफ द बॉक्स होते हो तो आप एक अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। बिकॉज ACCOUNTING JOB केवल जॉब नहीं है, ये एक बिजनेस भी है। ये सारे ओपिनियन मेरे हिसाब से हैं भाई साहब, आप एग्री हो या नहीं हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताते चलना। अगला बेनिफिट और जो लास्ट बेनिफिट है वो मुझे लगता है कि एक ये सिक्योर जॉब है। चूंकि अकाउंटिंग बिजनेस की बैकबोन है, ACCOUNTANT अकाउंटिंग की बैकबोन है, तो इस तरीके से ACCOUNTANT भाई साहब एक कॉन्फिडेंशियल बंदे हैं। ऑनर अपना दुख दर्द ACCOUNTANT के साथ रोता है, ACCOUNTANT के पास कंपनी की सारी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन होती है। तो मुझे लगता नहीं है कोई अच्छा खासा बिजनेसमैन, कोई अच्छा खासा ऑनर अपने ACCOUNTANT को इतनी जल्दी हटाने की सोचता है। कंडीशन यहाँ पे ये है कि आपको काम करना आना चाहिए। काम करना नहीं आता तो कोई भी जॉब सिक्योर नहीं है। काम करने आता है तो आप कंपनी के एम्प्लॉय नहीं हो, आप कंपनी की एसेट्स हो। सो भैया ये छोटे से बेनिफिट जो मुझे लगे मैंने निचोड़ के रूप में आपके साथ शेयर करे। आपको ये वीडियो कैसा लगा है भाई साहब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताते रहना। मिलते हैं सर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सो भैया जब तक के लिए नमस्कार, जय राम जी की, टेक केयर, बाय बाय।